हलो इप्रियन विल्कम डोरी चैनल प्रोफेसर के कैडमी और मैं हूँ आदिति शिवास्तोग डिर्फेनेद आज हम बात करते हैं एमबीबियस एडमिशन नेपाल के बारे में नेपाल में आज हम टॉप 10 मेटिकल कॉलेज को लेके आए हैं उनकी पूरी लिस्ट मैंने बना रखी जैसे अब देख रहे हैं टॉप 10 मेटियों कोलेज की लिस्ट हमने इसलिए बनाई कि बहुत से स्टुएंस कन्फूज थे नेपाल में कि कौन सा कॉलेज लूँ कौन सा कॉलेज ना लूँ और नेपाल में जैसे कि आप जानते हैं near about 40 to 50% admissions आल्रेडी हो चुके हैं बच्चों की टीटी जमा हो चुकी है और नेपाल में अभी भी admission लगातार हो रहे हैं नेपाल में अब जैसे 50% के उपर admissions जाते हैं आप जानते हैं कुछ college की package increase होने वाले हैं कॉलेज के हो भी चुके हैं जैसे कि अभी आपने लेखा होगा बिराट मेटियों कॉलेज 55 लाग से लेके सीधे 61 लाग में आ चुका है पहले उतका पैकेज 55 लाग था नोबेल जो है 45 था पहले पैकेज अभी 47.5 है और अभी 2-4 टीटी जहां कॉलेज में हो जाएगी तो हमें भी हो सकता है 50 लाग में भी वो चला जाए जो हम कॉलेज लेके हैं टॉप 10 आज उसकी बात करते हैं टॉप 10 हमने कैसे निकाला जो कॉलेज काफी पॉपुलर है जिसकी डिमांड काफी है MCI का पासिंग रेशियो काफी अच्छा है वहाँ के टीचर फेकल्टी सब कुछ मिला के हमने टॉप 10 की लिस्ट बनाई है तो इस लिस्ट में जो पहला नाम है वो है मनिपाल का मनिपाल पोखरा जिसका जो फी स्टक्चर है समय 60 लाक्स प्लस फूडिंग लॉजिंग जा रहा है नियर अबाउट आपका 66 तू 67 होगा ये आपका है सेकेंड नमबर पे जो आता है वो आपका है कॉम्स कॉम्स आपका भरतपुर में सिच्टेटेड है काटमांडू से नियर अबाउट आपका 1500 किलोमेटर का डिस्टेंस होगा सुनौली बॉटर से जाते हैं तो करीब 100 किलोमेटर के आसपास आपका पड़ता है तो इसका भी 59 लाक्स प्लस फोडिंग लॉजिंग के चार्ज हैंगा टोटल दे आप सबसे ज़्यादा जानते हैं आप सब्से ज़्यादा लास्ट ये फूल होा था इस बार भी सब्से ज्यादा टीटी होने वोला सबसे ज्यादा अड्मिशन लेकर फूल होता है इसका जो पैकेश जा रहा है वह आपका 50 लैक्स ब्रस पोडिंग लॉजिंग यानि 60 के आ आपका जो होस्टल बॉइस गर्स अलग अलग होस्टल्स भी है और इसमें एक रूम में एक स्टुडेंट भी रह सकता है उसके चार्जेश थोड़ा से इंक्रीज हो जाते हैं तो यह को फिप्टी लाक्स प्लस फूर्डिंग लॉजिंग में हो रहा है और फॉर्थ नंबर प पैकेज चल रहा है इसमें 45 लाक्स प्लस फूर्डिंग लॉजिंग है पर इसके पैकेज बहुत जल्दी 50 लाग होने वाला है कॉलेज ने तो स्टुडेंट को बोलना भी शुरू कर दिया 50 लाग पर अभी हमारे पास आपको 45 लाक्स प्लस फूर्डिंग लॉजिंग है लानते हैं 15 से 20 साल पुराना कॉलेज है काफी डिमांड है मार्केट में और यह कॉलेज आपका इस समय जो पढ़ रहा है 55 प्वाइंट एट के आसपास इनी नियर बौट 56 लाक्स का पढ़ रहा है अगर करना चाहते हैं तुरंत अपने डाकुमेंट सेंड करें तुरंत प्राकेज इंक्रीज ना हो एट नमबर पे जो हम लेके आए हैं काटमांडू उन्वर्सिटी का मेन कैंपस है उसको दो अधम ने रखा है कि उसका ज्यादा मार्केट में एड नहीं है एक तरह से प्राइबेट कॉलेज है पर सेमी गॉर्मेंट जैसे हैं तो आहां पे कोई चल रहा है विद फोर्डिंग लॉजिंग आपका 58 लाक्स चल रहा है पर पैकेज इंक्रीज हो सकते हैं जैसे वहां पे 50% से ज्यादा सीट आपकी बर जाएगी वैसे पैकेज आपके इंक्रीज हो जाएंगे इसके नमबर बात दस नमबर पे हम लेके आएं किस ट्मेटिकल कॉलेज काडमांडू किस ट्मेटिकल कॉलेज जानते हैं त्रिबॉन अफ्लेटेड हैं कॉलेज काफी अच्छा बना हुआ है और इसका जो पैकेज अभी चल रहा है 55 लाक्स में आपको एबरेटिंग इंक्लोडेंग है फूरिंग लाजिंग एबरेटिंग इवरिटिंग तो यह आज हम टाप 10 मेटिकल कॉलेज के लेके आए हैं इसके बाद और भी 6 मेटिकल कॉलेज हैं जिसमें एडमिसन्स हो रहे हैं पर इन कॉलेजों की डिमांड्स काफी जादा है और कॉलेजों के बेच्छा अगर आप नेपाल में लो बजट पर जाते हैं तो आपको जान सब्सक्राइब को कॉल करें थैंक यू